दोस्तों, Salman Bhaijaan को सांप काटने के बाद Salman Bhaijaan तंदुरुस्त हो चुके हैं और वहीं तंदुरुस्त होने के बाद उनकी पहली तस्वीर सामने आई है और उनका इस Doctor ने इलाज किया है। आखिरकार ये Doctor कौन है और साथ ही साथ ये भी बात करेंगे कि Salman Bhaijaan को जिस सांप ने काटा था आखिरकार उस सांप को क्या किया गया। इन सारी चीज़ों को इस वीडियो में क्रिस्टल क्लियर करने वाले हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप लोग देख रहे हैं ROUND WORLD NEWS। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को Salman Bhaijaan का बर्थडे सेलिब्रेशन है और इस सेलिब्रेशन के लिए जहां वो पनवेल वाले फार्म हाउस पर ठहरे हुए हैं और वहीं पर इस बर्थडे सेलिब्रेशन को सेलिब्रेट करने वाले हैं। और आपको बता दें कि इस दौरान Salman Bhaijaan अपने दोस्तों के साथ जी हां क्रिसमस के मौके पर 25 दिसंबर 2021 को जहां अपने पनवेल वाले फार्म हाउस पर बैठकर बातचीत कर रहे थे और उसी वक्त Salman Bhaijaan को कुछ काटने का एहसास हुआ कि उनके हाथों पर किसी ने डंक मारा है। वहीं उसी वक्त उनके दोस्तों ने देखा, आसपास उधर उधर देखा तो Salman Bhaijaan को कुछ दिखाई नहीं दिया। तो उनके दोस्तों ने देखा कि आसपास एक सांप जा रहा था। तो उस वक्त Salman Bhaijaan को लग गया कि उस सांप ने उन्हें काट लिया है। उसके बाद उनके दोस्तों ने चिल्लाना स्टार्ट किया और हेल्प मांगना स्टार्ट किया। तो वहां पे जो केयर टेकर हैं वो दौड़ते आए हुए आए और Salman Bhaijaan को वहीं आसपास के कमोटे के हॉस्पिटल में भर्ती करा दिया गया और Salman Bhaijaan को वहां पर तकरीबन छह घंटे ऑब्जर्वेशन में रखा गया। और इस दौरान ये पता लगाया गया कि Salman Bhaijaan को वेनमस का Snake ने काटा है या नॉन वेनमस Snake ने काटा है। तो इस दौरान पता चला कि Salman Bhaijaan को नॉन वेनमस Snake ने काटा है, यानी कि जो सांप जहरीला नहीं था उसी सांप ने उनको काटा है। फिर भी उन्हें एक एंटी वेनम दे दिया गया और तकरीबन छह घंटे ऑब्जर्वेशन में रखने के बाद ठीक सुबह में जी हाँ तकरीबन नौ बजे उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया और फिर वह वापस पनवेल वाले फार्म हाउस पे लौट गए। फिर पनवेल वाले फार्म हाउस पे लौटने के बाद Salman Bhaijaan ने अपने एक करीबी Doctor जो कि लीलावती हॉस्पिटल के Doctor हैं, उनका नाम है Doctor जलील पाकर, उन्हें स्पेशली प्रॉपर चेकअप के लिए बुलवाया और चेकअप होने के बाद Doctor साहब के साथ एक तस्वीर भी साझा हुई जो कि सोशल मीडिया पे इन दिनों काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है, जो कि आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं। जिस तस्वीर के पीछे जी हाँ Salman Bhaijaan के बर्थडे सेलिब्रेशन के लिए बहुत सारे बैलून्स भी जी हाँ लगाए गए हैं और इसके अलावा जी हाँ Salman Bhaijaan काफ़ी हेल्दी और स्माइली फेस के साथ नजर आ रहे हैं और इससे फैंस की जो चिंताएं थी वो खत्म हो जाएगी और इसीलिए ये तस्वीर साझा की गई है जो कि आप मेरे स्क्रीन पर देख रहे होंगे। और इसको लेकर एक बड़ी मीडिया आउटलेट ने भी खुलासा किया है जिसका कट आउट आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं। वहीं इसके बाद बात करेंगे कि आखिरकार जिस सांप ने काटा था उस सांप का क्या किया गया। तो इस बारे में सलीम खान साहब से बातचीत की है जी हाँ इकोनॉमी टाइम्स ने, जिसको लेकर उन्होंने अपने मीडिया आउटलेट पर खुलासा किया है, जिसका कटआउट आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं। जैन के मुताबिक सलीम खान साहब ने कहा कि जब ये बात मुझे पता चली तो मैं काफ़ी ज़्यादा चिंता में आ गया था, लेकिन जब ये मुझे पता चला कि नॉन वेनोमस सांप था यानी कि जहरीला सांप नहीं था, तब मुझे मेरी चिंता चली गई। लेकिन ऐसी घटनाएं कई बार हो जाती है जब हमारे जो केयर टेकर वहाँ पे रहते हैं उनको बिच्छू इस तरह के कीड़े मकोड़े काट लेते हैं, तो ऐसे में उनके पास इसके इलाज के लिए दवाइयाँ होती हैं, एंटीवेनम होता है, या उन्हें तुरंत हॉस्पिटल में भर्ती करा दिया जाता है। और ऐसे में बात कर ली जाए तो मैं ये भी हिदायत देता हूँ कि जितना हो सके इन चीज़ों से बच कर चलें और ख़ुद को सुरक्षित रखकर ही कोई भी काम करें, क्योंकि ये जो फार्म हाउस है वो काफ़ी आसपास जंगल हैं और आसपास खेत खलियान हैं, वहाँ पे तरह तरह के पशु पक्षी जीव जंतु तरह तरह के होते ही हैं। तो ऐसे में हम लोग यही हिदायत देते हैं कि जितना हो सके अपने आप को बचा कर ही कोई भी काम करें। और आपको बता दें कि उन्होंने ये भी बात ऐड की कि Salman Bhaijaan को जिस सांप ने काटा था तो उनके जो केयर टेकर थे वो बराबर इन चीज़ों से अनुभव में रहते हैं, तो उस सांप को उन्होंने पकड़ लिया था। लेकिन मैंने उन्हें ये कहा था कि किसी भी जो नॉन वेनोमस सांप है उसे मत मारो और उस सांप को जहाँ दूर के जंगलों में छोड़ आओ। तो इस तरह की रिपोर्ट सामने आई है। वैसे दोस्तों बात कर ली जाए तो इस तरह से Salman Bhaijaan को जिस सांप ने काटा उस सांप को भी उन्होंने जिंदा बख्श दिया और सांप को दूर के जंगलों में उन्होंने छोड़ दिया, जिसको लेकर एक बड़ी मीडिया आउटलेट ने खुलासा किया है, जिसका कटआउट आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं। और इससे साफ पता चलता है कि Salman Bhaijaan की फैमिली कितनी रिस्पॉन्सिबल है। और वैसे आपकी इन सारी चीज़ों को लेकर क्या ओपिनियंस है नीचे कमेंट्स में जरूर बताइए। मिलते हैं अगली नई रिपोर्ट में जो कि होगा आपके लिए काफ़ी खास।